अफगानिस्तान के पहाड़ी प्रदेशों में कबायली जाति निवास करती थी। इस क्षेत्र में कृषि योग्य भूमि का अभाव होने तथा रोजगार का कोई अन्य साधन नहीं होने से वहाँ के लोग बड़े लड़ाकू एवं असभ्य होते थे। वे प्राय आसपास के मैदानों पर धावा बोलते थे और लूट मार करके भाग जाते थे। जब भारत के व्यापारी अपना माल लेकर अफगानिस्तान के पहाड़ी दर्रों से जाने का प्रयास करते थे तो कबायली लड़ाके भारतीय व्यापारियों पर धावा करके उनका माल लूट लेते थे। कबायली लोग इतने अविश्वसनीय, उद्दंड तथा अनुशासनहीन थे कि उन्हें सेना में भी भर्ती नहीं किया जा सकता था। भारत के सीमावर्ती प्रदेशों के शासक प्राय इनके मुखियाओं को रिश्वत देकर शांत रखा करते थे। मुगलों ने कई बार अफगान लुटेरों पर रोक लगाने के प्रयास किए थे, किंतु उन्हें सफलता नहीं मिली थी। Shahjahan ने किशनगढ़ नरेश महाराजा रूप सिंह को अफगानिस्तान के क्षेत्र में नियुक्त कर रखा था। जब तक वीर शिरोमणि महाराजा रूप सिंह जीवित रहा, तब तक बल्ख तथा बदख्शां की पहाड़ियां कबायलियों एवं उज्बेकों के खून से तर रहीं। किंतु जब ईस्वी सोलह सौ अट्ठावन में शामूगढ़ के मैदान में महाराजा रूप सिंह Aurangzeb के हाथी की अंबारी की रस्सी काटता हुआ वीर गति को प्राप्त हुआ, तब से मुगल सल्तनत में अफगानिस्तान को नियंत्रण में रखने वाला कोई हिंदू राजा या मुस्लिम अमीर नहीं रहा। इस कारण कबायलियों एवं उज्बेकों ने फिर से सिर उठाना आरंभ कर दिया। ईस्वी सोलह सौ सड़सठ में कई हजार यूसुफजई लुटेरों ने भागू नामक मुखिया के नेतृत्व में एकत्रित होकर सिंधु नदी पार की तथा अटक से लेकर पेशावर तक के क्षेत्रों में लूटमार करने लगे। Aurangzeb ने यूसुफजई लुटेरों को खदेड़ने के लिए तीन सेनाएं भेजी। इन सेनाओं ने अफगान लुटेरों का दमन करके अटक से पेशावर तक के क्षेत्र में शांति स्थापित की। इस घटना के पांच साल बाद ईस्वी सोलह सौ बहत्तर में आफरीदियों ने मुगलों के राज्य पर आक्रमण करके सीमांत प्रदेशों पर कब्जा कर लिया तथा उनके नेता अकमल खां ने स्वयं को बादशाह घोषित करके अपने नाम के सिक्के ढलवाए। अकमल खां ने मुगलों के विरुद्ध व्यापक युद्ध की घोषणा कर दी तथा पठानों से सहयोग मांगा। उसने खैबर घाटी को बंद कर दिया ताकि मुगलों की सेना दर्रे को पार करके उस तक नहीं पहुंच सके। उन दिनों मुगलों की तरफ से मोहम्मद अमीन खां काबुल में सूबेदार के पद पर नियुक्त था। उसने पेशावर में अपना निवास बना रखा था। वह मीर जुमला का पुत्र था। उसी ने पांच साल पहले यूसुफजइयों के विरुद्ध सफल कार्रवाई की थी। जब मोहम्मद अमीन खां को अकमल खां द्वारा की जा रही कार्रवाइयों के बारे में जानकारी मिली तो वह अपनी सेना लेकर खैबर दर्रे के मार्ग से काबुल की ओर बढ़ा।
कबायलियों के नेता अकमल खां ने अली मस्जिद नामक स्थान पर मुगल सेना को घेर लिया और दस हज़ार मुगल सैनिकों को तलवार के घाट उतार दिया। इसके बाद अकमल खां को मौत का नंगा नाच करने से रोकने वाला कोई न रहा। अकमल खां बीस हजार स्त्री पुरुषों को बंदी बनाकर मध्य एशिया के बाजारों में बेचने के लिए गया। इनमें से ज्यादातर जीवित बचे हुए मुगल सिपाही, उनके खानसामे और बावर्ची आदि थे। मुगल सेना को इससे पहले इतना बड़ा नुकसान नहीं हुआ था। मुगलों की कमजोरी का लाभ उठाने के लिए खटक कबीले ने भी आफरीदियों के साथ गठबंधन कर लिया और संपूर्ण पश्चिमोत्तर प्रदेश उनकी चपेट में आ गया। जब काबुल का मुगल सूबेदार मोहम्मद अमीन खां मारा गया तो Aurangzeb ने महाबत खां को अफगानिस्तान का सूबेदार नियुक्त किया। महाबत खां अफगानिस्तान के मोर्चे पर नहीं जाना चाहता था। वह लंबे समय से Aurangzeb से नाराज भी चल रहा था, इसलिए वह अफगानिस्तान पहुंचकर अकमल खां से मिल गया तथा उसने आफरीदियों के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं की। खटक कबीला भी मुगलों के क्षेत्र में लूटमार करता रहा। जब ये सारी सूचनाएं Aurangzeb को मिली तो वह सिर पीट कर रह गया। उसने शुजात खां को अफगानिस्तान के आफरीदियों और खटक कबीले पर आक्रमण करने के लिए भेजा। जब तक शुजात खां नई सेना लेकर अफगानिस्तान पहुंचता, तब तक अफगानियों ने अपनी पकड़ पूरे क्षेत्र पर बड़ी मजबूती से बना ली थी। उन्होंने शुजात खां की सेना को पहाड़ों में घेर कर बुरी तरह काट डाला। यहाँ तक कि ईस्वी 1674 में स्वयं शुजात खां भी युद्ध के मैदान में बेरहमी से मार डाला गया। Aurangzeb की सेनाएं इस समय भारत की तीन सीमाओं पर लड़ रही थीं। Aurangzeb का मामा शाइस्ता खां बंगाल के मोर्चे पर था और अराकानियों, अहोम एवं असमियों से लड़ रहा था, जबकि Aurangzeb का पुत्र मुअज्जम तथा मारवाड़ नरेश जसवंत सिंह दक्षिण के मोर्चे पर लड़ रहे थे। Mirza Raja Jaisingh पहले ही औरंगाबाद में मृत्यु को प्राप्त हो चुका था। भारत की तीसरी सीमा अर्थात काबुल की तरफ Aurangzeb के दो सूबेदार मारे जा चुके थे और तीसरा सूबेदार बागी हो चुका था। इस कारण Aurangzeb के पास विश्वसनीय सेनापतियों की कमी हो गई थी। वह अफगानिस्तान की परिस्थिति से निपटने का उपाय सोच ही रहा था कि उसे दक्षिण के मोर्चे से अत्यंत चिंताजनक समाचार मिला कि Aurangzeb का दूसरा शहजादा मोहम्मद मुअज्जम शाह महाराजा जसवंत सिंह की सहायता से स्वतंत्र होने की चेष्टा कर रहा है। इसलिए यह आवश्यक हो गया कि महाराजा जसवंत सिंह को दक्षिण के मोर्चे से हटाकर किसी ऐसी जगह भेजा जाए जहां महाराजा केवल मुगलों के लिए युद्ध करने के अतिरिक्त और कुछ नहीं कर सके। अंत में Aurangzeb ने एक उपाय सोचा जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी नहीं टूटे।
उसने मारवाड़ नरेश जसवंत सिंह को दक्षिण से बुलाकर सीमांत प्रदेश की स्थिति संभालने के लिए भेज दिया तथा उस पर अंकुश रखने के लिए शाइस्ता खां को भी नियुक्त कर दिया, जो इन दिनों बंगाल का सूबेदार था। शाइस्ता खां कभी नहीं चाहता था कि उसकी नियुक्ति अफगानिस्तान में की जाए, किंतु लाल किले से मिले आदेशों की पालना करने के अतिरिक्त उसके पास और कोई उपाय नहीं था। वह मन मारकर अफगानिस्तान के लिए रवाना हो गया। उधर महाराजा जसवंत सिंह पहले से ही दक्षिण का मोर्चा छोड़ चुका था। अगली कड़ी में देखिए, Aurangzeb ने महाराजा जसवंत सिंह की रानियों को कैद कर लिया।